हलो गैज मैं खुशी रहूँ आपका स्वागत करती है जी नीज में आज मैं आपको एक ऐसे मामले के बारे में बताने जा रहे हूँ जिसको सुनके आप बहुत ज़दा हैरान होने वाले हो क्योंकि यह मामला है पती-पत्नी का एक सक्ष आठ साल से दो पत्नियों को धोका दे रहा था और उसके बाद तीनों अचानक से मिल गए एक शादी में तो चलिए जानते हैं उसके बाद क्या हुआ पर उसे इंसान के साथ क्या हुआ पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ह तो जल्दी जल्दी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए अगर आपके भी आजवाज़ु में ऐसा कोई सक्ष है जो दो तीन तीन शादिया किया हुआ है और जो यह सब चीजे करता है और लड़कियों को भी छेड़ता और उसके मा अज़ करते हैं आज की निउस एक बिल्डर है जिसका नाम है राहूल उर्फ रागव वह नौईडा का रहने वाला है और नौईडा में उसने दो दो शादियां की हुई हैं और दो शादियों उसने की हैं और अभी तक किसी को पता नहीं चला था और उसको दूसरी शादी क किये हुए तो आठ साल हो चुके हैं और तो और उसने दोनों बीवियों के साथ रहने के लिए प्लान भी कर लिया उसने दोनों बीवियां साथ में न रहे तो पहली बीवी को सेक्टर 49 में रख दिया और दूसरी बीवी को सेक्टर 39 में रख दिया और उसी के साथ उसने अल और हफते में चार दिन वो अपनी दूसरी पतनी के घर पे रहता है तब इस चीज का खुलासा तब हुआ जब एक क्रिकेटर के एक शादी महौरों में वो लोग गए हुए थे और वहां पर उसका जो दूसरी पतनी भी गई हुई थी और जब वो पती वहां पर दिखा और एक दूसरी लेडी के साथ वो बात कर रहा था तब उसने जब वहां पर चान भीन की कि वो लड़की कौन है वो औरत कौन है तब वहां से पता चला कि उसकी ये पहली पतनी है तब पता चलने के बाद तब ये खुलासा हुआ जब उन दोनों औरतों ने साथ में मिलके बात की त दर्ज करवा दी और दूसरी पत्नी ने भी रिपोर्ट दर्ज करवा दी और पहली पत्नी ने जब रिपोर्ट दर्ज करवाई तब उसने बोला कि जब वो मुझसे शादी किया था उसने वैसे तो दूसरी और से शादी भी कर लिया और इसके बारे में मुझे पता नहीं है औ जब शादी मेरे साथ की हुई थी तब उसके ऊपर उसने ये भी अरॉप लगाया कि उस वो एक एस बिल्डर है और बिल्डर होने के नाते उसको अपना बिजनस करना था तो उसने मुझसे 87 लाक रुपया लिया हुआ था बिजनस करने के लिए और दूसरी पतनी का भी सेम ऐस ही कहना है उसने ये बोला कि मुझे 8 साल हो गए है इस से शादी किये हुए हमारा प्यार हुआ था प्यार होने के बाद हमारी लव मैरे जोई हमारे बच्चे भी है और उसने मुझे शादी होने के कुछ महीने बाद ही उसने मुझसे 15 लाक रुपय मांगा जो की बिजनस के लिए चाहिए था उसको तो उसने बिजनस के लिए दे दिया फिर उसके बाद उसने उसे 25 लाक रुपया मांगा तो उस और अरोपी फरार हो गया और उसको ढूंडा जा रहा है और ढूंडने के बाद उससे और भी पुछताच की जाएगी तो गाइस ऐसे भी धोका नवह को 20 टर्फवांत माख़ाया दड़ी हो सकती है कभी बीकिसी इंसान का पता नहीं और इस उपाधि क्या breaths लब आप बीससे क्या इसका की कहले हैं शा're जगा पे नहीं आता था तो है पत्नी नहीं पुश्टे थी पहली पत्नी यो निए इस सब चुछ थी मतलब कि दो दो तीन तीन दिन वह लग रह जाता था और पत्नी यां कोई भी डाउट नहीं करती थी और वो लोग आराम से इतने साल तक दो पत्नियों को मेंटेन कर रहा था तो अभी खुल गया उसका खुलासा और फो गया वह फरार तो अगर वह मिलेगा और हमें उसके की जानकारी मिली तो हम आप तक जरूर पहुचाएंगे पर उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए अगर आज की जानकारी सुनके आपको अजीब सा लगा है और आपक को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग एचजे नियूज